हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल GyanVeer 71 में। जो आपके नवंबर मंथ में एचपी टेट के एग्ज़ाम्स हुए हैं, उनके लिए HPBOSE के द्वारा जो है वो प्रोविजनल आंसर की जारी कर दी गई हैं। तो आप उस आंसर की से मैच करके देख सकते हो कि आपके कौन-कौन से क्वेश्चन जो है वो सही हैं और कौन-कौन से क्वेश्चन जो है वो गलत हैं। निकालनी कैसे है आपने? सबसे पहले आपने HPBOSE जो है वो सर्च करना है। फिर जब आप क्लिक करोगे तो आपके पास जो है ऐसे आ जाएगा। उसके बाद जो है आपने HPBOSE पे जो है वो क्लिक करना है, जैसे मैंने किया यहाँ पे। उसके बाद आपने सीधा यहाँ पे नोटिफिकेशन में चले जाना है। जैसे ही आप नोटिफिकेशन में जाते हो आपके सामने जो है ये वाले ओपन हो जाता है सब कुछ नोटिफिकेशंस आप देख सकते हो। यहाँ पे लिखा हुआ है इन्होंने notification regarding provisional answer key for the subject of art, date भी दी हुई है कि कब हुआ था ये पेपर, ठीक है। तो वैसे ही इन्होंने सभी के लिए यहाँ पे दी हुई है, आप देख सकते हो जो जो आपका सब्जेक्ट होगा आप उस उसके हिसाब से जो है अपनी आंसर की जो है वो देख सकते हो और अपने पेपर के साथ जो है उसे मैच कर सकते हो कि आपके जो है वो कितने क्वेश्चन सही हैं और कितने क्वेश्चन गलत हैं। आप जो है आगे कैसे निकाल सकते हो आप, अब क्या है जैसे सबसे पहले आर्ट की दी हुई है तो मैं आर्ट की ही चेक कर लेती हूँ यहाँ पे। तो मैं आर्ट पे गई और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो है वो डाउनलोड हो चुकी है। तो आप जो है यहाँ से देख सकते हो। सबसे पहले ये रहेगी, मैंने निकाली है सिर्फ आर्ट्स वालों की, आपका जो भी होगा सब्जेक्ट आपने वैसे वहाँ से निकाल लेनी है। तो यहाँ से आप देख सकते हो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला, इन्होंने लिखा हुआ है अधिसूचना में, हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा आठ विषयों की टेट परीक्षा टीजीटी आर्ट्स व शास्त्री, इन्होंने दिया हुआ है कि कब जो है ये पेपर हुआ था। नॉन मेडिकल व एलटी, डीएलएड, जेबीटी व मेडिकल और पंजाबी व उर्दू की परीक्षाओं का आयोजन प्रदेश भर में स्थापित विभिन्न परीक्षा केंद्रों में किया गया था। डेट्स आपको दी गई हैं कि कब कब ये जो है वो पेपर हुए थे। उपरोक्त अध्यापक पात्रता परीक्षाओं से संबंधित अस्थायी उत्तर कुंजी प्रोविजनल आंसर की सीरीज ए, बी, सी और डी बोर्ड की वेबसाइट W W W H P BOSS organisation पर अपलोड कर दी गई है। उपरोक्त टेट विषयों से संबंधित उत्तर कुंजी में दर्ज उत्तरों के संबंध में यदि अभ्यर्थियों को किसी भी प्रकार की आपत्ति हो तो अपनी आपत्ति प्रमाणित तथ्यों सहित दिनांक दी हुई है इन्होंने nine twelve two thousand twenty one तक अनुभाग अधिकारी पेपर निर्धारण शाखा को ईमेल आईडी, ये इन्होंने अपनी ईमेल आईडी भी यहाँ पे बताई हुई है, पर जो है वो मेल भेज सकते हैं।
तथा अभ्यर्थी अपनी आपत्ति दस्ती तौर पर भी कार्य दिवस में बोर्ड कार्यालय में जमा करवा सकते हैं। दिनांक आपको इन्होंने यहाँ पे दी हुई है। उसके बाद इन्होंने लिखा है, दिनांक इसके बाद नाइन ट्वेल्व टू थाउजेंड के उपरांत उत्तर कुंजी से संबंधित किसी भी मौखिक या लिखित आपत्ति पर विचार नहीं किया जाएगा। तो आपने अगर आपको लगेगा कुछ तो आपने जो है उससे पहले पहले अपनी आपत्ति जो है वो बता देनी है। तो इन्होंने बोला है, आगे आप पढ़ सकते हो कि डाक के माध्यम से भी जैसे भी हो आपने अपनी आपत्ति जो है वो वहाँ पे भेज देनी है कि क्या जो है इसमें आपको सही है या इन्होंने पूरा बताया हुआ है कि कैसे जो है आपने भेजना है। तो आप जो है पूरा एड्रेस यहाँ से देख सकते हो कि कैसे कैसे जो है आप भेज सकते हो इसको। उसके बाद जो है ये आर्ट्स वालों की मैं बता रही थी, तो आप जो आर्ट्स वाले होंगे वो देख सकते हैं। बता मैंने आपको दी कि आप निकाल कैसे सकते हो, वैसे आपने निकाल लेनी है और अपनी अपनी सीरीज़ की जो है वो चेक कर लेनी है। ये बी सीरीज़ के लिए रहेगी, ये सी के लिए और ये डी के लिए। तो आपने जो है जो आपका सब्जेक्ट होगा उस हिसाब से जो है अपनी प्रोविजनल आंसर की जो है वो वहाँ से निकाल लेनी है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।